हालो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल दवानी क्लासेज इस वीडियो में हम बात करेंगे बिए फर्स मेस्टर के सब्जेक्ट लेंग्विज अक्रोस द करिकुलम के प्रीवी से कोशन पेपर के बारे में सो यह जो कशन पेपर है यह 2021 का कशन पेपर है इससे पहले मैं आपके साथ 2020 के सभी कशन पेपर डिसकस कर चुकी हूँ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप वहाँ से उन सभी वीडियो को देख सकते हो बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक भी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेक शूर कि आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन वेल को on करके all पर प्रेस कर दो ताकि आगे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उनकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए क्योंकि मैं B8 के सब्जक्ट्स के एलेटेड ही वीडियो आपके लिए लाती रहती हूँ तो चली शुरू करते हैं ये वीडियो तो इस पेपर को करने के लिए आपको टाइम दिया जाता है 1.5 आर्स और इसके maximum marks होते हैं 40 marks और इस question paper में आपको 3 section दिखने को मिलेंगी section A, section B और section C और जो section A होगी उसके सभी questions compulsory होगे यानि कि आपको सभी questions attempt करने होगे और इसमें आपको दिये जाएंगे 4 questions और वो सभी 2-2 marks इच होगे तो देखते हैं इसका first का first part वो explain the tongue tie theory यानि कि tongue tie सिधान्त की व्याख्या कीजिए और जिसका दूसरा question आया था वो था what is textbook method यानि कि पाठ्य पुस्तक विधी क्या है and third one is how the psychological factors affect language learning यानि कि मनों विज्यानिक कारक भाषा अधिगम को किस प्रकार प्रभावित करते हैं fourth one is explain the need of language skills भाषा कोशलों की अविशक्ता की व्याख्या कीजिए तो यह होगी हमारी section A अब हम देखेंगे section B तो जो section B है उसमें आपको दो questions आएंगे और दोनों में से आपको कोई एक attempt करना होगा और इसके marks होंगे 16 so second question is explain the role of language in life जीवन में भाषा की भोमिका की व्याख्या कीजिए and इसका जो option है question number third वो है how language learning affects social and cultural development explain with examples भाषा आधिकम समाजी के वं सांस्कृतिक विकास को कैसे प्रभावित करता है उदाहरन सहीत व्याख्या कीजिए इसके बाद हम देखेंगे last section जो है section C उसमें भी से मुझी तरह से दो questions और दोनों में से कोई एक attempt करना होगा so question number fourth is explain the efforts made under NCF 2005 and NCFTE 2009 for promotion of language development यानि कि वाषा विकास के प्रोत्साहन ही तू रास्ट्रिय पाथे चर्या 2005 एवं NCFTE 2009 में किये गए प्रयासों की व्याख्या कीजिए और इसका जो option है question number fifth वो है discuss the principles of language learning भाषा आधिकम के सिधानतों की चर्चा कीजिए so guys इस वीडियो में बस इतना ही नेक्स्ट वीडियो में दूसरे question paper जो रहे गए हैं उनकी वीडियो भी आपके साथ share करूँगी तो please उसके लिए चैनल को आप subscribe कर दीजीगा so thank you so much for watching bye bye take care